बहुत समय पहले की बात है। वे अपने पूरे अस्तित्र के साथ हसते। अचानक लोगों का ध्यान उनके तरफ खिचा चला आता और धीरे धीरे उनके चारो तरफ एक बड़ी भीड़ी कठा हो जाती। वे इतनी एकागरता, तलीनता वे समपूनता के साथ हसते कि उनकी हसी देखकर सारा गाउं हसने लग जाता। जब वे पूरा गाउं हसी के समंदर में डूब जाता तो वे दूसरे गाउं चले जाते। वे ना तो कुछ बोलते थे, ना ही कुछ उकदेश देते और ना ही कुछ सिक्छा। वे जहां भी जाते, अपनी हसी से ऐसा महौल बना देते कि लोग अपने सारे दुख दर्द भूल कर बस हसने लग जाते। धीरे धीरे चाइना के लोग उन्हें बहुत प्यार करने लगें और वो पूरे चाइना में फेमस होते गए, थ्री लाफिं मौंग के नाम से। जितना आज से पहले किसी ने ना फैलाया था। लोग उनका नाम पूशते लेकिन वे बस हसते, तो यह उनका नाम बन गया तीन हसते हुए भिक्छू, थ्री लाफिंग मौंग्स। पूरे चाइना में घूम घूम कर लोगों को हसाते हुए, समय के साथ वे तीनों बूढ़े हो गए, और एक रात जब वे एक गाउं में ठहरे हुए थे, उन तीनों में से एक भिक्छू की मौत हो गई। पूरा गाउं इस्तब्ध रह गया, पूरा गाउं बहुत ज़्यादा उम्मीद कर रहा था, क्योंकि उन्हें लगता था कि जब उनमें से एक की मृत्य हो गई होगी, तो बागी दो जरूर रोएंगे, यह देखने लाइक होगा, क्योंकि किसी ने भी कभी इन लोगों को र और इसकी मरत्यू पर आपको हसना नहीं चाहिए, तब उस दिन पहली बार उन विक्छों ने लोगों से बात की, और कहा, हम हस रहे हैं क्योंकि यह आदमी जीत गया है, हम हमेशा सोचते थे कि पहले कौन मरेगा, लेकिन इस आदमी ने पहले मरकर हमें हरा दिया, हम अपनी ह हन सकते हैं, लेकिन पूरा गाउं उदास था, जब मरत्य बिक्छों के सरीर को अंतिम संसकार के लिए चिता पर लिटाया गया, तो सारे गाउं वालों को एहसास हुआ, कि सेस दो बिक्छों केवल मजाक नहीं कर रहे थे, वह तीसरा जो मरत्य था, वह भी हंस रहा था, चीन तीसरे विक्छों ने कहा था, मुझे इसनान मत करवाना, क्योंकि मैं कभी असुध हुआ ही नहीं, मेरे जीवन में इतनी हसी आई कि कोई असुधता जमा ही नहीं हो सकती थी, मैंने कोई धूल जमा नहीं की है, हसी हमेसा युआ और ताजा होती है, इसलिए मुझे नहला कर म रंग बे रंगे कल्डरों में फैल गए, और यह देखकर एक बार पूरा गाउं जोर जोर से हसने लगा, तो इस तरह से वह तीसरा मौंक मरने के बाद भी सारे गाउंवालों को हसा गया, और यह देखकर सेस दोनों फिक्छों ने कहा, चाला का आदमी, तुम मर चुके हो, लेकिन तुमने हमें एक बार फिर हारा दिया, तुम्हारे दोरा गाउंवालों के चहरों पर पैदा की गई, यह हसी आखरी हसी थी।